नमस्कार दोस्तों, साजिद खान जब से फिल्मों में आया है या इसने काम करना शुरू किया है तब से इसने जो है इतनी पॉपुलैरिटी नहीं बटोरी होगी जितनी बिग बॉस के शो में आने पर मिल गई। साजिद खान पर एक दर्जन से ज़्यादा एक्ट्रेस या मॉडल्स अपने नट बोल्ट खोलने का आरोप लगा चुकी हैं और शर्लिन चोपड़ा तो साजिद खान के सर पर पूरी तरह से सवार है, जैसे इसका नरसंहार करके ही हटेगी। अब इसी क्रम में जो है एक और दुखियारी का नाम सामने आ रहा है। ये दुखियारी एक मॉडल है, एक्स मॉडल है और इनका नाम है नम्रता शर्मा सिंह। नम्रता 2010-11 के समय एक टॉप की मॉडल हुआ करती थी और ये घटना भी उसी समय की है जो इन्होंने बताई है। मॉडल ने बताया कि 2011 में साजिद खान ने उसके खेत में ज़बरदस्ती फसल बोने की कोशिश की थी, लेकिन वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाया, यानी फसल नहीं बो पाया। नम्रता ने कहा कि वो 2011 में एक फिल्म के ऑडिशन के लिए साजिद के घर पर गई थी। मेरी ये समझ नहीं आता कि जितनी भी मॉडल ने या जितनी भी एक्ट्रेस ने आरोप लगाए हैं वो सारी की सारी साजिद के घर पर क्यों जाती हैं, उसके बेडरूम में क्यों जाती है? ऑफिस नहीं ले रखा क्या इसने? खैर, मॉडल ने बताया कि जब मैं वहाँ पर गई थी तो मैंने एक छोटी ड्रेस पहन रखी थी। जैसे ही मैं कमरे में गई तो साजिद ने एकदम से धप्पा बोल दिया और तेज़ी से दरवाज़ा बंद कर दिया। इसके बाद मैं काफ़ी डर गई, मैं चिल्लाने लगी और उसे धक्का देकर बाहर भाग आई। इसके बाद मॉडल ने कहा कि जब मैंने इंडस्ट्री के बाकी लोगों को ये बातें बताई तो उन्होंने बताया कि साजिद खान की फिल्म में काम उसी को मिलता है जो उसके साथ आसमान में बादलों की सैर पर जाती है। इसके बाद मैंने कभी भी साजिद को कॉल नहीं की, लेकिन अब साजिद का नाम चर्चा में आया तो मैंने इस विवाद पर मुंह खोला है। नम्रता शायद भावनाओं में बहकर ये भूल गई कि 2018 में भी साजिद खान इसी मुद्दे की वजह से चर्चा में आ चुका था और उस वक्त और भी कई लड़कियों ने, मॉडल्स ने, एक्ट्रेस ने इस पर इसी तरह के आरोप लगाए थे। लेकिन नम्रता 2018 में भी सदमे में थी, या इसे याद नहीं होगा कि साजिद ने 2011 में इसकी इज्जत के पैकेट में अपनी सुई घुसाई थी। लेकिन 11 साल के बाद में दिमाग खुला तो अब अपनी आप बीती बताने के लिए मीडिया में आ गई है। जितनी भी मॉडल्स और एक्ट्रेस हैं सबकी सब जो है इसी तरह का बयान दे रही हैं, सब एक तरह का। पता नहीं जब इज्जत पर डाका डाला जा रहा था तब कौन सी दुनिया में खोई हुई थी, जो अब जो है सबको रह रहकर याद आ रहा है कि इनकी वर्जिनिटी को 5 साल पहले, 10 साल पहले या 12-13 साल पहले एक भैंसे ने उधेड़ दिया था। इनमें ज़्यादातर लड़कियां वो हैं जो अपनी इज्जत के गोदाम में लूट मचाने की कीमत ले चुकी हैं। अब या अट्ठारह अब या 2018 में मीटू मूवमेंट के दौरान ये जो लड़कियां हैं, एक्ट्रेस हैं, मॉडल्स हैं, ये सिर्फ मीडिया फुटेज ले रही हैं। इसके अलावा इनका और कोई दूसरा कारण है ही नहीं। इनमें इक्का दुक्का लड़कियां ऐसी हैं जो वास्तव में सही होंगी, वरना उम्मीद एक की भी नहीं है।
दस ग्यारह साल पहले साजिद खान इतना बड़ा नाम नहीं था कि उसके खिलाफ कुछ बोला ना जा सके। तो कहने की बात ये अलग है कि वो पावरफुल था या बहुत तगड़ा था, कुछ नहीं है, ये सारी गलत बातें हैं, उस समय वो कुछ नहीं था। ये ज़्यादातर मॉडल्स और एक्टर्स अपनी खुद की मर्जी से साजिद के बेडरूम में उसके बिस्तर पर चांद के दर्शन करके आई थी और इसके बदले में या तो पैसे या किसी फिल्म में काम के रूप में कीमत ली गई थी। लेकिन अब इसी विवाद पर पब्लिसिटी बटोरने का मौका मिल रहा है तो लगी है मौके का फ़ायदा उठाने में। लेकिन एक भी एक्ट्रेस ऐसी नहीं आई अभी तक या मॉडल जिसने ठोस सबूत मीडिया में रखा हो।